आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट चेप्टर डिसकस करने वाले हैं फेक्टराइजिशन ऑफ क्वाद्रिटिक पॉलिनॉमिल बाइदा मैथड़ अफ इस्प्लिटिंग दा मिडिल टम जो कि हर स्टूरेंट को बहुत ही टफ लगता है तो आज मैं बहुत ही एक सिंपल सी ट्रिक सिखाने वाली हूँ जिससे स्प्लिटिंग दा मिडिल टम बहुत ही इजी लगेगा आप लोगों को लगेगा की है प्रक्टिस करने उसके बहुत ही इजी ली यह जो ट्रिक है यह तुम्हें आजएगी और बहुत ही इजी ली कोश्चन सॉल्व होते चले जाएंगे तो हम त्रिक देखते हैं क्या है हमें given है 3x square plus 4x minus 15 ठीक है 3x के हमने factors बनाने है ठीक है 3 के जो factors बनते हैं वो 1 और 3 बनते है ठीक है तो हम छोटा वाला उपर लिख रहे हैं और बड़ा वाला नीचे लिख रहे हैं तो 1x and 3x ऐसे ही अब हमें 15 के भी factors बनाने हैं उसके भी factors क्या बनेंगे 3 और 5 ठीक है 3 और 5 cross multiply करेंगे cross multiply इसका भी हमने चोटा उपर लिखा और बड़ा नीचे लिखा ठीक है cross multiply करा 3x into 3 क्या हो गया 9 तो 1x into 5 क्या हो गया 5x ठीक है तो अब दोनों का difference क्योंकि हमें minus का sign है तो हमेशा ध्यान आप हो कि difference आना चाहिए और यहां पर अगर plus का sign होता तो हमेशा उनका sum यह 4x आना चाहिए ठीक है हमने अभी हमने किसके factors बना है 3x square के 15 के factors बना है 3 और 5 cross multiply कर दिया यह अब 4x के आगे किसका sign है plus का ठीक है देखों 9x minus 5x कितना आ रहा है 4x आ रहा है अब 4x के आगे किसका sign है plus का तो बड़े वाले के आगे plus का sign आएगा और यह 5x इसके आगे minus का sign आएगा मतलब यह वाला plus का sign तुमने उठा के यहाँ पर लगा देना है और यह minus का sign यहाँ पर लगा देना है तो basically तुमारे factor क्या आगे एक यह बन गया एक यह बन गया मतलब 1x को हम x लेख सकते है x plus 3 8 factor आगया 3x minus 5 दूसरा factor आगया ठीक है है न कितना easy दूसरा question practice करते है 12x square minus x minus 35 देखो 12x square के 12 के बहुत सारे factors बनते है 1 2 3 4 ठीक है मेरा experience कहता है कि यहाँ पर 3x और 4x यह factors बनेंगे चोटा उपर लिखा नीचे बढ़ा लिखा ठीक है और जो 35 है 35 के जो factors होते है 5 x 7 35 तो मैंने चोटा उपर लिखा और 7 नीचे cross multiply करा 4x x 5 20x and 3x minus 7 21x देखो इन औरों का क्योंकि minus का sign है इन औरों का difference कितना आ रहा है 1x ठीक है same आ गया अब क्योंकि यहाँ पर minus का sign है तो बड़े वाले के आगे minus का sign छोटे वाले के आगे plus का sign यह plus यहाँ आजएगा यह minus यहाँ आजएगा एक factor यह बन गया एक factor यह बन गया मतला हमारे factor क्या बन गए 3x plus 5 और 4x minus 7 है ना बहुत easy ठीक है और practice करते है 18x square plus 9x minus 35 18x square के बहुत सारी factors होते है 1 2 3 6 9 18 ठीक है तो मेरा जो experience कहते हैं क्या कह रहा है कि हाँपर रहेगा 3x और 6x थोड़ा जब तुम प्राक्टिस कर लोगे तो तुम्हारे experience भी तुम्हें बताने लगेगा कि क्या आने ठीक है और 35 के जो factors आएंगे वो क्या आएंगे 5 और 7 ठीक है 5 और 7 देखो यह चोटा लिखा यह बड़ा लिखा यह चोटा लिखा यह बड़ा लिखा यह बड़ा ल माइनस यहां आ गया एक फैक्टर बन गया यह एक फैक्टर बन गया यह मतलब 3x प्लस 5 और दूसरा बन गया 6x माइनस 7 ठीक है ना next question करते है 12x square माइनस 59x प्लस 72 अभी तक तीनों questions में माइनस था difference देखना था अब हमें sum देखना है ठीक है 12x square के जो factors आएंगे वो बनाते ह क्या आएंगे 3x and 4x ठीक है और 72 के जो factors आएंगे 8 और 9 ठीक है 8 और 9 cross multiply करते हैं ठीक है 4x into 8 कितना आ गया 32x और यह 3 into 9 27x देखो दोनों का sum आ रहा है ना 59 क्या आ रहा है 59x आ रहा है ठीक है अब क्यूंकि यह पर minus का sign है तो दोनों के आगे same sign आएगा minus का मतलब यहां भी minus यहां भी minus एक factor बन गया यह एक factor बन गया यह 3x minus 8 and 4x minus 9 है ना बहुत ही easy trick है within 5 to 8 seconds आप लोग यह questions solve कर पाऊगे बस 20 questions एक बार practice कर लेना फिर बहुत ही easy हो जाएंगे ठीक है अब कुछ और questions करते हैं कुछ और questions practice करते हैं 8x square minus 22x minus 21 right 8x square के जो factors बनेंगे 1 2 4 8 ठीक है तो मैं बना रहे हैं आप 2x and 4x right और 21 के 21 के जो बनेंगे वो 3 और 7 बनेंगे देखो difference आना है तो naturally यहां पर थोड़ा सा मैं अपना mind यूज़ करना है तो 7 और 3 इस तरीके से लिखा जाएगा इस बार हम छोटे को उपर नी लिख करेंगे 4 into 7 28 x 3 into 2 6 x ठीक है दोनों का difference minus से दोनों का difference आ रहा है 22x ठीक है 28 minus 6 कितना होता है 22x यहां पर minus का sign है तो बड़े के आगे minus का sign छोटे के आगे plus का sign मतलब माइनस क्या प्लस क्या तो क्या आगे 2x minus 7 और 4x plus 3 ठीक है है ना बहुत easy अब हम करते है 24x square minus 65x plus 21 24x square के क्या factors बनेंगे 3 और 8 ठीक है 3x और 8x और 21 के जो बनेंगे वो 3 और 7 ठीक है तो basically यहां पर बहुत बड़ी digit है इसलिस 7 को उपर लिख रहे है और 3 को नीचे लिख रहे है ठीक है थोड़ा हमें अपना experience में use करी हो आप लोग अपना mind use करिएगा 7 8 56x और 339x दोनों क सम कितने आ गया 65 ठीक है अब क्योंकि हमें प्लस का साइन है तो दौनों के आगे माइनस का साइन आएगा मतलब यहां माइनस क्या माइनस एक फेक्टर हो गया यह एक फेक्टर हो गया यह 3x-7 8x-3 ठीक है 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 ना easy next 14x square plus 41x plus 15 ठीक है 14x square के 2x और 7x 15 के 5 और 3 ठीक है 3 अगर ठीक ना होता है छोटे को नीचे बड़े को उपर तो 5 उपर और 3 नीचे क्रॉस मंटिप्लाई 35x और 6x देखो दौनों को हमने प्लस करा 41x आ गया तो दौनों के आगे प्लस प्लस साइन आ गया 1 और 7 बनेंगे तो 1x और 7x और 21 के क्या बनेंगे 3 इंटो 7 नेचरली यहां पर 46 है तो मैं बड़े वाले डिजट उपर लिखोंगे नीचे छोटी वाली क्रॉस मल्टिप्लाई 7 7 जा 49 49x और 3x ठीक है दौनों का डिफरेंस क्या आ रहा है 46 नेचरली यहां पर मैनस का साइन है बड़े वाले के मैनस यहां पर प्लस तो यह आ गया है यहां पर मैनस यह आ गया प्लस तो हमारे जो फैक्टर्स आगे वो कुछ यह आगे 1x मैनस 7 और 7x प्लस 3 इस बन को लिखो या मत लिखो कोई फरक नी पढ़ता है तो स्टुडेंट्स यह बहुत ही इजी ट्रेक है कम से कम 20 कोशन करना उसके बाद आप लोग फटा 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 फटी कोशन सौल करते चले जाओंगे विदिन 10 सेकंड तुमारे कोशन सौल हो जाएगे ठीक झाल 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 झाल